इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Ruprazole injection is a medicine that reduces the amount of acid produced in your stomach. इसका उपयोग पेट और आंत के एसिड से संबंधित रोगों जैसे एसिड रिफ्लक्स, अपच, पेप्टिक अल्सर डिजीज और अत्यधिक एसिड बनने से जुड़े पेट की अन्य समस्याओं के इलाज के लिए किया जाता है। Ruprazole injection is also used to prevent stress ulcers in seriously ill patients and is administered before anesthetic medication to help prevent aspiration-related complications. It proton pump inhibitor यानी कि पीपीआई के नाम से जानी जाने वाली दवाओं की श्रेणी से संबंधित है। यह दवा पेशेवर स्वास्थ्यकर्मी द्वारा नस में दी जाती है और अगर आपके डॉक्टर को लगता है कि गोली की तुलना में इंजेक्शन आपके लिए उपयुक्त है, तभी यह दी जाती है। Dose आपकी अंडरलाइंग कंडीशन और दवा के प्रति आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगी। आपका डॉक्टर इलाज की अवधि निर्धारित करेगा, लेकिन आपको इसे वैसे ही लेना चाहिए जैसा निर्धारित है, भले ही आपके लक्षण जल्दी से गायब हो जाएं। आप समय समय पर कम मात्रा में भोजन करके इलाज की कुशलता बढ़ा सकते हैं और जैसे चाय और कॉफ़ी जैसे कैफीन युक्त ड्रिंक्स और मसालेदार या फैटी खाना खाने से बच सकते हैं। इस दवा के साथ सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मिचली आना, उल्टी, सिर दर्द, चक्कर आना, पेट फूलना यानी कि गैस बनना, डायरिया यानी कि दस्त, पेट में दर्द और थ्रोम्बोफ्लेबिटिस यानी कि नस में दर्द, लालपन और सूजन शामिल हैं। ये लक्षण आमतौर पर हल्के होते हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या नहीं जाते तो अपने डॉक्टर से परामर्श करें। लंबे समय तक इस दवा के इस्तेमाल से साइड इफ़ेक्ट का जोखिम बढ़ सकता है। उदाहरण के लिए, एक वर्ष से अधिक समय तक इस दवा का इस्तेमाल आपके हड्डी के फ्रैक्चर का जोखिम बढ़ा सकता है, विशेष रूप से हाई Dose के साथ। हड्डियों की क्षति यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस को रोकने के तरीकों जैसे कैल्शियम और विटामिन डी सप्लीमेंट लेने के बारे में अपने डॉक्टर से बात करें। Ruprazole injection is not suitable for some people. इस दवा को लेने से पहले अगर आपको लिवर संबंधी गंभीर समस्याएं हैं, एचआईवी के लिए दवाएं ले रहे हैं और अतीत में इसी तरह की दवाओं से कभी एलर्जिक रिएक्शन हुए या हड्डी के नुकसान यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस से पीड़ित है तो आपको अपने डॉक्टर को बताने की ज़रूरत है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। शराब पीने से बचें क्योंकि इससे आपके पेट में अत्यधिक एसिड बनता है और आपके लक्षण और अधिक बिगड़ सकते हैं। अगर इस दवा से आपको चक्कर या नींद आती हो तो ड्राइव या मशीनरी या उपकरण का इस्तेमाल न करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।